नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका blackboard में। दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम लेकर आए हैं राजस्थान जीके की धमाकेदार ट्रिक। दोस्तों राजस्थान के हर प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे रिलेटेड प्रश्न आना ही आना है। राजस्थान के प्रमुख नगरों के उपनाम। जी हाँ दोस्तों, हर परीक्षा में राजस्थान का कोई भी एग्जाम आप ले लीजिए, सब में इससे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है और कई बार स्टूडेंट नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको पता नहीं होता है। तो दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम आपको बहुत अच्छे तरीके से आपके दिमाग में इसको बैठा देंगे, जोरदार तरीके से, जोरदार ट्रिक के द्वारा, कि आप जीवन में कभी भी नहीं भूलेंगे कि राजस्थान के प्रमुख नगरों के उपनाम क्या हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, देखते हैं। दोस्तों बाईं तरफ आपके दिया हुआ है नगर और दाईं तरफ आपके है उपनाम। तो इसमें सबसे पहला जो हम लेते हैं वो है अजमेर। और दोस्तों अजमेर को राजस्थान की हृदय स्थली कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, अजमेर जो है, अजमेर शहर, उसको राजस्थान की हृदय स्थली कहा जाता है। तो क्यों कहा जाता है दोस्तों? बहुत ही सॉलिड ट्रिक है दोस्तों, इसके लिए आपके दिमाग में कभी भी आप कभी नहीं भूलेंगे कि अजमेर ही राजस्थान की हृदय स्थली है। तो इसका कारण है दोस्तों आरपीएससी का कार्यालय। जी हाँ दोस्तों, RPSC Rajasthan public service commission का जो कार्यालय है वो अजमेर में ही पड़ता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि अजमेर ही राजस्थान की हृदय स्थली हो सकता है, क्योंकि आप एग्जाम भी देने जा रहे हैं तो याद रखिए कि आरपीएससी का कार्यालय तो अजमेर में ही है, तो इसलिए अजमेर ही राजस्थान की हृदय स्थली होगा। दूसरा है दोस्तों आबू। जी हाँ दोस्तों, आबू यानी कि माउंट आबू। और माउंट आबू दोस्तों ये राजस्थान की से शिमला कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राजस्थान की शिमला कहा जाता है। यानी कि शिमला में बर्फ पड़ती है, बहुत ठंडी जगह होती है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ठंडियों में माउंट आबू में भी जो झील है वो पूरी बर्फ में तब्दील हो जाती है, यानी कि जम जाती है, इतनी ठंड पड़ती है। तो दोस्तों जो माउंट आबू है ये इसीलिए राजस्थान की इसे शिमला कहा जाता है। तो दोस्तों ये भी आप बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों भरतपुर। जी हाँ दोस्तों, भरतपुर, और इसका उपनाम है रेगिस्तान का प्रवेश द्वार। जी हाँ, रेगिस्तान का प्रवेश द्वार। तो कैसे तैयार करेंगे? बहुत आसान तरीका है दोस्तों। भरतपुर दोस्तों, दोस्तों भरतपुर के नाम में ही आ रहा है भर भर के, भर, भरत यानी कि भर, तो भर भर के क्या चलने लगती हैं? आंधियां चलने लगती हैं, रेत आने लगती है जब आप रेगिस्तान में प्रवेश करते हैं। कहाँ पर प्रवेश करते हैं? रेगिस्तान में प्रवेश करते हैं। जब भी आप कभी रेगिस्तान में प्रवेश करेंगे तो भर भर के आंधियां चलने लगती हैं। तो बस यही समझ जाइए कि भर भर के चलती हैं, इसलिए भरतपुर ही रेगिस्तान का प्रवेश द्वार है। नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों चित्तौड़गढ़। और चित्तौड़गढ़ को बोला जाता है राजस्थान का गौरव। कैसे तैयार करेंगे? बहुत आसान है दोस्तों। चित्तौड़गढ़ यानी कि महाराणा प्रताप का स्थल।
महाराणा प्रताप जो थे वो चित्तौड़गढ़ से जुड़े हुए थे, इसीलिए चित्तौड़गढ़ को राजस्थान का गौरव बोला जाता है, गौरव का प्रतीक बोला जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों डूंगरपुर। जी हाँ दोस्तों डूंगरपुर, और ये इसको कहा जाता है पहाड़ों की नगरी। तो कैसे तैयार करेंगे दोस्तों? बहुत आसान है दोस्तों। पहाड़ों की नगरी यानी कि डगमग रास्ते होंगे। कैसे होंगे? डगमग रास्ते होंगे, बिल्कुल आड़े तिरछे इस टाइप से रास्ते होंगे पहाड़ों के, ठीक है, ऐसे ही तो होता है। तो डूगर यानी कि डुग डुग यानी डगमग डगमग होने वाला रास्ता, तो ये कहाँ पर होगा? इसीलिए इसे पहाड़ों की नगरी कहा जाता है। पहाड़ों की नगरी जो है वो कैसा रहेगा? वो देखिए डगमगाता हुआ रास्ता रहेगा ना वहां तक पहुंचने का, तो इसीलिए डूंगरपुर है वो। नेक्स्ट है दोस्तों हल्दी घाटी। हल्दी घाटी, और हल्दी घाटी को बोला जाता है राजस्थान का थर्मोपोली। जी हाँ, राजस्थान का थर्मोपोली। तो कैसे तैयार करेंगे? बहुत आसान है दोस्तों। हल्दी घाटी, अब हल्दी घाटी में हल्दी आ रहा है, हल्दी, और हम सबको पता है जो हल्दी होती है ना वो उसकी तासीर जो होती है वो क्या होती है? गर्म होती है। जी हाँ, और यहाँ पे क्या थर्मो, थर्मो की बात हो रही, थर्मो, तो थर्मो मतलब भी क्या होता है? गर्म हुआ। तो बस इस तरीके से दोनों को हम आपस में रिलेट कर देंगे और दिमाग से कभी भी नहीं आपके जाएगा कि हल्दी घाटी ही राजस्थान की थर्मोपोली है, क्योंकि हल्दी गर्म होती है और राजस्थान की थर्मोपोली में थर्मो जो मतलब भी गर्म ही होता है। चलिए नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों जयपुर। और जयपुर के बारे में तो हम सभी को पता है कि इसे गुलाबी सिटी बोला जाता है और पूर्व का पेरिस इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर इमारतें बड़ी सुंदर सुंदर हैं दोस्तों, और बहुत सारी इमारतें जो हैं वो किस कलर में हैं? वो पिंक कलर में हैं। किस कलर में है? पिंक कलर में। बस नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों उदयपुर। और उदयपुर को दोस्तों पूर्व का वेनिस बोला जाता है। तो ऐसा क्यों बोला जाता है दोस्तों? क्योंकि जो वेनिस है दोस्तों वो झीलों का शहर है, खूब सारी वहाँ झीलें हैं, झीलों से लोग वहाँ पर ट्रैवल करते हैं, उसमें बोट चलती हैं और इधर उधर जाते हैं। तो उसी तरीके से दोस्तों जो उदयपुर है वहाँ पर भी खूब सारी झीलें हैं, बहुत सारी झीलें, इसीलिए इसको झीलों का नगर भी बोला जाता है और राजस्थान का कश्मीर भी बोला जाता है क्योंकि कश्मीर में भी खूब सारी झीलें हैं, ठीक है। तो इन सभी जगहों पे झीलें हैं, वेनिस में भी झीलें हैं, कश्मीर में भी झीलें हैं, तो इसी और उदयपुर में भी झीलें हैं, तो इसलिए इन सबको उदयपुर से जोड़ दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों आप लोगों के लिए प्रश्न है कि राजस्थान में कागज पर जो चित्र उकेरे जाते हैं उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन आपके सामने है, ए मांडना, बी पाना, सी सांची या फिर डी फड़। तो जो इसमें से राइट आंसर होगा प्लीज आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ इसे शेयर करिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी प्रिपरेशन अच्छे से चला सकें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, रेड कलर का ये बटन दबाकर, साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसकी अपडेट आपको तुरंत मिले और आप सबसे पहले देखें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी धमाकेदार ट्रिक के वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।